आप सभी ने बचपन में गन्ना ज़रूर खाया होगा या फिर इसका जूस तो ज़रूर पिया होगा। अब गर्मियों के मौसम में ताज़ा ताज़ा और ठंडा ठंडा गन्ने का जूस मिल जाए तो वाह, क्या कहने। वैसे तो हम सभी लोग इस गर्मी को दूर करने के लिए और मज़े के लिए खाते हैं या फिर पीते हैं, लेकिन क्या आपको मालूम है कि गन्ना खाने से हमारी किडनी एकदम फिट रहती है? क्या कहा, नहीं मालूम? अरे भाई तो क्या हुआ, आपको इस बारे में नहीं मालूम तो हम बता देते हैं। लेकिन इस बारे में जानने के लिए आपको हमारी वीडियो को आखिर तक देखना होगा और वो भी बिना स्किप किए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो बिना किसी देरी के। लेकिन उससे पहले आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel kidney treatment without dialysis में, और यहाँ आपको मिलती है किडनी से जुड़ी सारी जानकारियाँ सिर्फ एक क्लिक में। गन्ने से किडनी कैसे फिट रहती है ये बताने से पहले मैं आप सभी को एक चीज़ बता देती हूँ कि गन्ने में बिल्कुल भी फैट नहीं होता। तो अगर आपको लगता है कि इससे आपका वजन बढ़ सकता है तो चिंता बिल्कुल मत कीजिए, इससे आपका फैट बिल्कुल नहीं बढ़ेगा। चलिए अब जानते हैं आखिर गन्ना हमारी किडनी को कैसे स्वस्थ रखता है। तो गन्ना खाने का सबसे पहला फायदा है कि इससे ब्लड प्रेशर काबू में रहता है। दरअसल गन्ने में potassium मौजूद होता है जो कि ब्लड वेसल्स और आर्टरीज में तनाव को कम करने में मदद करता है और इससे फिर ब्लड प्रेशर कम होता है। और जब आपका ब्लड प्रेशर काबू में आने लगता है तो इससे एथेरोस्क्लेरोसिस, दिल के दौरे और स्ट्रोक के जोखिम को भी कम हो जाते हैं। सबसे बड़ी बात तो ये है कि ब्लड प्रेशर काबू में रहने के कारण किडनी एकदम फिट रहती है। अब आप अपना ब्लड प्रेशर काबू में रखने के लिए गन्ना भी खा सकते हैं और इसका जूस भी पी सकते हैं और अपनी किडनी को खराब होने से बचा सकते हैं। गन्ना खाने का दूसरा फायदा है कि इससे आपको कब्ज की समस्या नहीं होती। ayurveda का मानना है कि गन्ने के रस में हाई लैक्टिव प्रॉपर्टी होती है जिससे स्टूल पास करने में आसानी होती है और फिर इससे कब्ज की समस्या से छुटकारा भी मिलता है। इतना ही नहीं, गन्ने के रस में एक ऐसा गुण होता है जो कि पेट में एसिडिटी और जलन से छुटकारा दिलाने में मदद करता है। आपको बता दें कि कब्ज की समस्या होने पर किडनी और लिवर दोनों पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है, इसलिए इस समस्या से जल्द से जल्द छुटकारा पा लेना चाहिए। चलिए अब जानते हैं गन्ना डायबिटीज लेवल को कैसे कंट्रोल में रखता है। हम सभी जानते हैं कि गन्ना काफी ज्यादा मीठा होता है, तो इस वजह से सभी लोगों को लगता है कि इससे डायबिटीज वाले लोगों को दूर रहना चाहिए। लेकिन आपको ये जानकर हैरानी होगी कि गन्ना खाने से आपका डायबिटीज लेवल में सुधार आ सकता है। दरअसल गन्ने में सुक्रोज होता है जिसमें कम ग्लाइसेमिक सूचांक होता है जो कि आपके ब्लड शुगर लेवल को नियंत्रण में रखने में मदद करता है। बात ध्यान रहे, आप इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह जरूर लें, क्योंकि इसकी कितनी मात्रा लेनी है इस बारे में शुगर लेवल को स्टडी करके ही बताया जा सकता है। तो अपने आप इसे बिल्कुल ना खाएं और ना ही पिएं।
आपको ये भी बता दें कि डायबिटीज़ किडनी खराब होने का सबसे पहला कारण होता है, तो इसे काबू में ही रखना चाहिए। आगे बढ़ते हैं और अब जानते हैं गन्ना और गन्ने का रस यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन से कैसे छुटकारा दिलाता है। दरअसल गन्ने का रस यूरिनरी ट्रैक्ट को साफ करने का काम करता है और इसके साथ ही इससे किडनी भी फिल्टर होती है, जिससे यूरिन ज़्यादा आने लगता है और फिर यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन से धीरे-धीरे छुटकारा मिलने लगता है। तो अगर आप यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन से जूझ रहे हैं तो आपको गन्ना ज़रूर खाना चाहिए या फिर आप गन्ने का रस भी ले सकते हैं। गन्ने के जूस में आप नींबू को ज़रूर शामिल करें, इससे किडनी अच्छे से फिल्टर होती है और यूरिन से जुड़ी सारी समस्याओं से आप दूर रहते हैं। अगर आप लंबे समय तक यूरिन से जुड़ी समस्याओं से जूझ रहे हैं तो सावधान रहें, क्योंकि इससे किडनी को सीधा नुकसान होता है और किडनी के फिल्टर्स डैमेज होने लगते हैं, तो इससे जल्द से जल्द छुटकारा पा लेना चाहिए। अभी हमने आपको बताया कि गन्ना खाने से किडनी डिटॉक्स होती है, तो अगर आप अपनी किडनी को डिटॉक्स करना चाहते हैं तो आपको सप्ताह में एक से दो बार गन्ने का जूस ज़रूर पीना चाहिए। इससे आपकी किडनी अच्छे से डिटॉक्स होती है और किडनी से जुड़ी कई समस्याओं से आप बचे रहते हैं। जब आपकी किडनी डिटॉक्स होती है तो आपको किडनी स्टोन, किडनी सिकुड़ना और किडनी से जुड़ी और भी कोई समस्याएं होने की आशंका काफ़ी कम हो जाती है। तो ये थे गन्ने के वो कुछ फायदे जिससे किडनी रहती है एकदम फिट। लेकिन आपके मन में एक सवाल होगा कि किडनी रोगी भी गन्ने का रस पी सकते हैं? तो आपके सवाल का जवाब है नहीं, किडनी रोगी गन्ने का रस नहीं पी सकते। हाँ, लेकिन खुशी की बात यह है कि किडनी रोगी गन्ना खा सकते हैं। जी हाँ, अगर आप एक किडनी रोगी हैं तो आप गन्ना खा सकते हैं। इससे आपको गन्ने से मिलने वाले सभी फायदे मिलेंगे, जिससे आपकी किडनी तेजी से ठीक हो सकेगी। अगर आप गन्ने का रस लेते हैं तो इससे बॉडी में फ्लूइड लेवल बढ़ जाएगा, जिससे सूजन की समस्या बढ़ सकती है, इसलिए गन्ने का रस ना पिएं। दूसरी बात, जब आप गन्ना खाते हैं तो इससे फाइबर भी मिलता है, जिससे पेट से जुड़ी समस्याओं में भी छुटकारा मिलता है और किसी भी जूस में फाइबर नहीं होता, इसलिए गन्ना खाएं। बस ध्यान रहे, जिन लोगों को शुगर की प्रॉब्लम है वो लोग गन्ना बिल्कुल ना लें, क्योंकि इसमें शुगर लेवल बढ़ सकता है या फिर किडनी रोगी की तबीयत भी खराब हो सकती है। अब आप लोगों का सवाल होगा कि अब गन्ना लेना है तो कितना लेना है? तो किडनी रोगी 50 से 60 ग्राम तक गन्ना ले सकते हैं, लेकिन सप्ताह में दो बार से ज़्यादा नहीं। तो ये थी कहानी गन्ने की। आपको हमारी आज की वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी और अगर आप ऐसी और भी वीडियोस चाहते हैं तो आप इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और सबसे ज़रूरी बात, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे channel kidney treatment without dialysis को अभी सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। आपका एक एक लाइक, एक एक शेयर और एक एक सब्सक्राइब हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा कीमती है। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।